प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हम सीखेंगे यानी कक्षा दस गणित एल्गोरिथम, यानी प्रश्नावली फर्स्ट ए निम्नलिखित संख्याओं का हमें hcf निकालना है और वो भी hcf जो निकालना है वह एल्गोरिथम विधि द्वारा है। निम्नलिखित पहला प्रश्न है, निम्नलिखित संख्याओं का hcf ज्ञात करने के लिए यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग कीजिए, जिसमें ए है 135 और 225 का hcf निकालना है हमें, यानी एक संख्या है हमारी 135 और दूसरी संख्या है 225, इसी दोनों का hcf निकालना है। तो सबसे पहले हम करेंगे क्या कि इन दोनों में से जो संख्या बड़ी होगी उस संख्या को हम अंदर रखेंगे, छोटी वाली संख्या से भाग देंगे, तो हमें मिल जाएगा 225, ये रफ है 225 और भाग देंगे हम 135 का, तो हम एक बार ले जाएंगे तो 135 बना। अब हम घटाएंगे तो पाँच में से पाँच जीरो मिला और बारह में से तीन घटा दिए तो नौ आया, एक एक कैंसिल हो गया। अब हमारा 135 जिससे भाग दिए थे वो अंदर चला जाएगा। अब एक बार ले जाएंगे नब्बे का नब्बे हो जाएगा, यहाँ मिला पाँच, नौ चार तेरह, पैंतालीस बन गया। अब हमें नब्बे अंदर ले जाना है तो पैंतालीस दूना नब्बे, ये टोटल कैंसिल हो गया, तो हमारा जो आंसर आया वो पैंतालीस आया। अगर हम चरण की बात करते हैं, यानी चरण के द्वारा लिखते हैं, तो पहला चरण हमारा बनेगा, ये जो संख्या 225 है यही भाज्य है, तो बन जाएगा 225 ये बराबर 135 में एक का गुणा करेंगे, अर्थात 135 गुणे एक और प्लस शेषफल, शेषफल हमें मिला है नब्बे, यानी पहली बार शेषफल नब्बे मिला है। अब हम दूसरे चरण की बात करें तो यहाँ अब 135 जो है, यानी यही 135, तो 135 ये बराबर हो जाएगा हमारा नब्बे गुणे एक, यानी इन दोनों का गुणा होगा, अर्थात नब्बे गुणे एक होगा और प्लस शेषफल, शेषफल मिला है हमें यहाँ पैंतालीस।
फिर आगे आ जाएंगे, तीसरे चरण की बात करें तो ये जो नब्बे है यही नब्बे बराबर हमें मिल जाएगा। तो ये नब्बे बराबर पैंतालीस गुणे दो, तो हम लिखेंगे पैंतालीस गुणे दो प्लस शेषफल जीरो आया। तो जिस समय शेषफल जीरो आएगा उसी समय जो हमारा भाजक होगा वही hcf बन जाएगा, अर्थात हमारा आंसर बना hcf बराबर पैंतालीस, यही हमारा आंसर हो गया। आगे अगर हम बात करते हैं बी की, तो बी वाले में हमें मिल जाएगा, बी दिया हुआ है हमारा, यानी टोटल है बड़ी वाली संख्या एक सौ, छोटी वाली छियानवे है, बड़ी है अड़तीस दो सौ बीस। तो जो संख्या बड़ी होगी उसी को हम अंदर रखेंगे, तो अड़तीस दो सौ बीस को अंदर रख दिए, भाग देना है हमें एक सौ छियानवे का। तो उन्नीस दूना अड़तीस, दो बार नहीं जा पाएगा, पहले एक बार जाएगा तो एक सौ छियानवे बनेगा। तो बारह में से छः घटाएंगे छः आएगा। यहाँ सात में से नौ यानी सत्रह में से नौ आठ सत्रह मिला, दो बचा दो में से एक घटा दिए एक आया। अब अगली संख्या हम उतारेंगे दो। अब हमारा बार जो जाएगा उन्नीस नवैया एक सौ इकहत्तर यानी नौ बार जाएगा। तो नौ छक चौवन की चार हासिल पाँच मिला, नौ नौ इक्यासी पाँच छियासी हासिल आठ मिला, फिर नौ इक्का नौ, नौ आठ सत्रह हो गया। हम घटाएंगे तो बारह में से चार आठ मिला, फिर यहाँ मिला पाँच, पाँच में से छः घटाएंगे तो पंद्रह में से छः नौ छः पंद्रह नौ मिला, सात सात कैंसिल हो गया। अब अगली संख्या में उतारना है जीरो, तो उन्नीस पच्चीस पंचानवे यानी पाँच बार जाएगा। तो पाँच छः तीस की शून्य हासिल तीन, पाँच नौ पैंतालीस तीन अड़तालीस की आठ हासिल चार, फिर पाँच इक्का पाँच चार नौ मिला। अब यहाँ पर हमारा सब कैंसिल हो गया। तो किससे कैंसिल हुआ, पूरा किससे कटा, एक सौ छियानवे से, तो यही hcf बन जाएगा। अगर हम चरण की बात करें तो इसमें एक ही चरण बनेगा। ये हो गया अड़तीस दो सौ बीस बराबर एक सौ छियानवे गुणे एक सौ पंचानवे और प्लस शेषफल जीरो आया। चूँकि यहाँ पहले ही जीरो आ गया शेषफल, इसलिए हमारा hcf जिससे भाग दिए थे तो hcf बराबर हमें मिल गया एक सौ छियानवे, यही हमारा आंसर हो गया।
अब अगला है सी, तो यानी एक संख्या है आठ सौ सड़सठ, दूसरी संख्या है दो सौ पच्चीस। अब आठ सौ सड़सठ चूँकि बड़ा है तो हम आठ सौ सड़सठ वाले को अंदर रखेंगे और भाग देंगे किससे, दो सौ पच्चीस वाले को। अब हमारा जो बार जाएगा यानी सॉरी दो सौ पचपन, दो सौ पचपन, तो दो सौ पचपन से जब भाग देंगे तो हमारा बार जाएगा पच्चीस तिया पचहत्तर तीन बार, तो तीन पच्चीस पंद्रह की पाँच हासिल एक मिला, तीन पच्चीस पंद्रह एक सोलह हासिल एक मिला, तीन दूनी छः एक सात मिल गया। तो सात में से पाँच दो सात, और यहाँ मिल गया आपका छः में से छः घटा दिए तो हमारा आया जीरो, यानी हमें मिल गया यहाँ पर जीरो। फिर आगे मिला आठ में से सात घटा दिए तो एक आया। अब दो सौ पचपन संख्या अंदर हो जाएगी और फिर यानी दस दूनी बीस दो बार जाएगा तो दो दूनी चार मिलेगा, फिर दो शून्य शून्य मिलेगा, दो एक का दो मिलेगा, यहाँ से मिला एक, यहाँ से मिला पाँच। अब हमारी संख्या जो एक सौ दो है ये अंदर हो जाएगी, दो बार जाएगा, दो एक का दो, दो पचे दस, पूरा टोटल हमारा कट गया इक्यावन से, तो यही हमारा बना hcf। अगर हम चरण की बात करें तो पहला जो चरण मिलेगा आठ सौ सड़सठ बराबर दो सौ पचपन और गुणे तीन प्लस शेषफल, तो शेषफल आया है हमारा एक सौ दो, तो हम लिखेंगे एक सौ दो। फिर अगला आ जाएंगे दूसरे चरण की बात करें तो दो सौ पचपन, अब ये बराबर, तो दो सौ पचपन आया कहाँ से, एक सौ दो गुणे दो से, तो लिखेंगे एक सौ दो गुणे दो और प्लस शेषफल इक्यावन मिला। फिर तीसरे चरण की बात करें तो यहाँ आएंगे अब एक सौ दो से, यानी ये वाली संख्या जो अंदर है, तो एक सौ दो बराबर मिल गया इक्यावन गुणे दो, अर्थात इक्यावन गुणे दो और प्लस शेषफल जीरो आया। तो चूंकि यहाँ शेषफल जीरो आया तो यहाँ पर जो hcf बनेगा इक्यावन बन जाएगा। हमारा आंसर मिला hcf बराबर हो गया इक्यावन, यही हमारा आंसर हो गया।